Hello friends, welcome to travel go channel. Friends, आज मैं आपके लिए जानकारी लेकर आई हूँ पटियाला के आठ ब्यूटीफुल प्लेसेस के बारे में। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। नंबर आठ, मुबारक कॉम्प्लेक्स। पटियाला के प्रमुख आकर्षण आकर्षण में शामिल Qila Mubarak Complex पर्यटकों को बखूब लुभाता है। Qila Mubarak Complex सिख महल संस्थापक शैली में निर्मित किया गया है। Qila Mubarak Complex भारत में मुगल और राजपूतों की शानदार वास्तुकला की व्युत्पत्ति को प्रदर्शित करता है। नंबर सात, Sheesh Mahal. Sheesh Mahal पटियाला का एक मशहूर महल है, जिसका निर्माण 19वीं शताब्दी में पुराने मोती बाग महल के एक अहम भाग के रूप में किया गया था। Sheesh Mahal में आपको कई भित्ति चित्र देखने को मिलेंगे, जिनमें से ज़्यादातर महाराजा नरेंद्र सिंह के शासनकाल में निर्मित किए गए थे। Sheesh Mahal का शाब्दिक अर्थ पैलेस ऑफ मिरर है। नंबर नंबर छः, Moti Bagh Palace. पटियाला के प, का प्रसिद्ध Moti Bagh Palace एक प्राचीन और आकर्षक महल है जो कि पटियाला के मोतीबाग में स्थित है। Moti Bagh Palace का निर्माण महाराजा भूपेंद्र सिंह द्वारा 1840 के दौरान किया गया था। हालांकि महल परिसर का विस्तार 1920 के दौरान किया गया था। Moti Bagh Palace में 20वीं शताब्दी से संबंधित कई आकर्षित चित्रों को देखा जा सकता है। महल परिसर में पंद्रह हाल बने हुए हैं। महल की वास्तुकला में राजपूत और कांगड़ा शैलियों की झलक देखने को मिलती है। नंबर पाँच, Baradari Gardens. पटियाला का आकर्षण आकर्षण Baradari Gardens महाराजा रंजीत सिंह के शासनकाल में निर्मित किया गया था। यह आकर्षण गार्डन शेरनवाला गेट के निकट पुराने पटियाला शहर में उत्तर दिशा में स्थित है। बारादरी उद्यान में कई सारे दुर्लभ पेड़ पौधे, आकर्षित झाड़ियाँ और पुष्प देखने को मिलते हैं। साथ ही औपनिवेशिक इमारतों की मौजूदगी गार्डन की शोभा में चार चांद लगा देती है। नंबर चार, बहादुरगढ़ किला। पटियाला का ऐतिहासिक बहादुरगढ़ किला एक आकर्षक संरचना है जो कि सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी में निर्मित की गई थी। बहादुरगढ़ किला 21 वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में फैला हुआ है और सिखों के नौवें गुरु गुरु तेग बहादुर जी के नाम पर किले का नाम रखा गया है। किले की संरचना में दो प्राचीन और एक खम खंबद है और यह एक गोलाकार आकार में निर्मित किया गया है। नंबर तीन, वीर मोती बाग वन्यजीव अभ्यारण्य। पटियाला पटियाला पर्यटन की यात्रा में देखने लायक जगह वीर मोती बाग वन्यजीव अभ्यारण्य शहर में लगभग पाँच किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और यह छः सौ चौवन हेक्टेयर क्षेत्र की भूमि में फैला हुआ है। इस क्षेत्र को सन उन्नीस सौ बावन में वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के रूप में घोषित किया कर दिया गया था। वीर मोती बाग वन्यजीव अभ्यारण्य के प्रमुख आकर्षण में मोर, मैना, दलिया, चीतक, चीतल, होंग हिरन आदि आते हैं। नंबर दो, दुख निवारण साहिब गुरुद्वारा। पटियाला का प्रमुख स्थान दुख निवारण साहिब गुरुद्वारा वर्तमान समय में पटियाला शहर का एक अहम हिस्सा है और यह पंजाब राज्य के सबसे प्रसिद्ध गुरुद्वारों में से एक है। गुरुद्वारे की महिमा कुछ ऐसी है कि यदि कोई याचक अपनी पूरी निष्ठा और भावना से इसके निकट के तालाब में डुबकी लगाता है तो उसके कष्ट दूर हो जाते हैं। पर्यटक यहाँ प्रार्थना करने के लिए आते हैं और यहाँ की गतिविधियों का हिस्सा बनते हैं, जैसे कि लोगों को खाना खिलाना और गुरुद्वारे को साफ रखना आदि। बसंत पंचमी के दिन गुरुद्वारे गुरु नानक जयंती या लोहड़ी जैसे उत्सव मनाए जाते हैं। नंबर एक, काली माता मंदिर। Patiala Kali Mata Mandir का निर्माण सन 1936 में महाराजा भूपेंद्र सिंह ने करवाया था। माना जाता है कि देवी काली के इस भव्य मंदिर के निर्माण के लिए वह देवी काली से प्रेरित हुए थे। उन्हें देवी काली पवित्र मूर्ति पवन ज्योति की स्थापित की। यह मंदिर Baradari Gardens के सामने स्थित है, जिसमें देवी माँ की छः फुट ऊंची प्रतिमा स्थापित है। मंदिर का निर्माण पूरी तरह से सफ़ेद संगमरमर से किया गया है। पटियाला घूमने वाले पर्यटक देवी काली के दर्शन के लिए अवश्य आते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थे पटियाला के आठ ब्यूटीफुल प्लेसेस जहाँ पर हम घूमना बहुत पसंद कर सकते हैं। तो इसी के साथ इस वीडियो की जानकारी समाप्त होती है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.